तो हलो बच्चों मेरा नाम है अर्शवर्दन तो हमने पिछले लेक्चर में बात करी थी किन-किन टॉपिक्स के उपफर एक तो हमने देखा था एंडो थर्मिक रेक्शन क्या होते हैं एक्जो थर्मिक रेक्शन क्या होते हैं ठीक है उसके लावा तो आये चलिए देखते हैं बेसिकली टाइप्स ओफ रिएक्शन क्या है और कैसे-कैसी होती है ठीक है पाइप्स ओफ रेक्शन यहां पर देख लेते हैं आप्स ओफ रिएक्शन्स ठीक है यहाँ पर हमारे पास पहला टाइप आता है क्या combination, combination, reaction ठीक है combination, reaction ठीक है इसमें combination, reaction basically होती क्या है जिसमें क्या है कि एक single product single product form होता है single product मतलब दो या दो से ज़्यादा reactants से मिलकर कि एक single product form होता है उसे हम क्या कहते है combination, reaction कहते है basically ठीक है आइए इसके अंदर लिख लेता है और reaction a reaction in which single product single product single product is formed from two or more reactants is known as combination reaction ठीक है इतनी बात समझ मागेगे कि बहुत ही simplest definition है simplest form of reaction है combination reaction में basically होता क्या है कि दो या दो से ज़्यादा reactants मिल करके क्या बनाते हैं कि सिर्फ एक single form single product form करते हैं single product form करते हैं यानि कि reactants कौन होते हैं जो आपस में react कर रहे हैं और product कौन सा होता है जो हमने पिछले lecture में पढ़ा था जो finally reaction के बाद में एक जो नया substance form हो रहा है वो क्या होता है product होता है ठीक है तो इस reaction में basically यहीं का गया है कि दो या दो से ज़्यादा reactants जब react करके एक single product form करते हैं तो उसे हम क्या है combination reaction कहते हैं ठीक है example हम देख लेते हैं example की मदद से हम समझेंगे हम यहाँ पर ले रहे हैं calcium oxide ठीक है प्लस इसे किसमें water water से react कर रहे हैं तो यहाँ पर क्या आ रहा है बनके हमारे सामने c a o h 2 plus heat ठीक है heat कोई एक element नहीं है या फिर एक को अलग से कोई product नहीं कह सकते हैं इसमें heat generate होती है ठीक है तो वो है है ना main product जो है हमारा वो क्या है c o c h c a o h all twice ठीक है यह होगा हमारा first example second example के और अगर हम बढ़ते हैं तो second example है हम carbon बन ले लेते हैं ठीक है यहां पर हम o2 के साथ इसे react करा रहे हैं तो यहां पर क्या बन रहा है co 2 ठीक है अब यहां पर हम देख सकते हैं एक single product form हो रहा है ऊफिपे एक single product form हो रहा है बाई two or more really reactants by two or more reactants ठीक है इतनी बात clear होगी इतनी बात समझ में आ गई होगी ठीक है इतनी बात आप लोगों को समझ में आ गई होगी ठीक है अब बढ़ते हैं हमारी दूसरी रियक्शन की और दूसरी रियक्शन क्या करी है हमारी दूसरी रियक्शन होती है decomposition reaction ठीक है decomposition reaction ठीक है, इसमें क्या होता है एक single, यह just connected है दोनों अपस में combination और decomposition connected है, connected कैसे है connected कैसे है, कि combination में क्या हो रहा था, two or more reactants मिलकर कि एक single product form कर रहे थे, अब decomposition में क्या होगा, यहाँ पर single reactant होगा, जो लेकिन उसका final product होगा after reaction in certain condition ठीक है वो क्या होगा two or more products formed होंगे वहाँ पर वहाँ पर क्या होंगे two or more products formed होंगे ठीक है आए इसके अंदर लिख लेते हैं a type of reaction a type of reaction ठीक है a type of reaction in which single reactant in which single reactant breaks down breaks down into two or more products into two or more products is called is called basically क्या कहते हैं इसे decomposition reaction कहते हैं is called decomposition reaction ठीक है इतनी बात समझ में आ गई होगी ठीक है combination में क्या हो रहाता मैं फिर समझा जाता हूँ combination में क्या हो रहाता है दो या दो से ज़्यादा reactants मिल करके एक single product बना रहे थे reaction के बाद और यहां पर क्या हो रहा है single reactant का एक single है और वहां पर reaction के बाद क्या है दो या दो से ज़्यादा products form हो रहे है example से समझ लेता है इसे example हम एक दो देख लेता है इसके ठीक है यह फिर से मैं कहा रहा हूँ आपको FESO4 हमने ले लिया suppose यहां पर FESO4 हमने ले लिया ठीक है इसे यहां पर हम react करवाएंगे तो यहां पर क्या बन रहा है F2O3 plus SO2 plus SO3 ठीक है यहां पर क्या है इस reaction से हम क्या देख सकते है basically reaction पर अभी ध्यान मत देना ठीक है reaction पर भी ध्यान मत देना क्योंकि फिर आप लोग सोचेंगे कि बैलेंस अन्बैलेंस यह क्या है हम फर्दर आगे लेक्चर मां पढ़ने वाला है कि balanced equation क्या होती है ठीक है तो यहां पर क्या है single reactant है single reactant है और यहां पर क्या प्रोडक्ट्ट्स दो या दो से जादा फॉर्म हो रहे हैं ठीक है अब इसमें क्या है decomposition reaction के भी कुछ types होता है क्या होते हैं decomposition reaction के भी कुछ types होते हैं वह हम देख लेते हैं types of decomposition decomposition reaction ठीक है कि वह single product को हम मतलब जो single reactant होता है उसे किन certain conditions में हम breakdown होता है वह किन certain conditions में breakdown होता है क्योंकि उसकी reaction कैसे होती है यह सब चीज़ हम उसके अंदर देखने वाले हैं तो first test में thermal decomposition reaction thermal decomposition reaction ठीक है तो thermal decomposition correlation में basically होता क्या है अब single reactant है तो maj asedisar हम कैसे product form करेंगे ऊशह कैसे तोड़ेंगे, ठीके, single reactant को कैसे तोड़ेंगे, वहाँ पर हमें उसे क्या है heat दे करके तोड़ना पड़ेगा, heat के under reaction करवानी पड़ेगी जो single reactant है, उसको क्या heat, heat, heat से reaction करानी पड़ेगी, ठीके, तो क्या है, product breakdown होगा, दो या दो से ज़्यादा products, breakdown होगे, देख लेते हैं इसके अंदर, decomposition decomposition done by heating decomposition done by heating or by supplying heat basically क्या है पूरा game, heat का है ठीके, और by supplying heat energy, heat energy, क्या कर रहा है हम heat energy को supply कर रहे हैं, आफिर heating से उसको undergo करा रहे हैं, ठीके, इस cold basically क्या कहा जाता है, उसे thermal decomposition ठीके, thermal decomposition ठीके, इसका example देख लेते हैं, example ठीके, CACO3 हमारे पास suppose यह एक reaction है, इसे हमने क्या कराया heat कराया, ठीके, यह हमारे पास reaction है, ठीके, तो यहां पर जो product form होआ है, ठीके, CACA ऑद़ी को heat करवाएंगे तो यहां पर product form होआ है वो करे, 2 या 2 से जाधा है, 2 या 2 से जाधा है तो क्या है, Decomposition reaction है कौन से टाइप की decomposition reaction है, Thermal decomposition reaction है, because हमने यहां अपर क्या heat दिए है, ठीके heat दी है या heat supply किया है दोसरा type of reaction देख लेते हैं decomposition के अंदर दोसरा type कौन सा आता है photo decomposition photo decomposition reaction photo decomposition reaction ठीक है अब photo decomposition reaction thermal से हमने क्या समझाता है महाँ पर हम heat दे रहे थे ठीक है thermal से हमने क्या समझाता है thermal में हम heat दे रहे थे photo decomposition में हम क्या देंगे light देंगे या sunlight देंगे ठीक है photo decomposition में किसकी requirement होगी light sunlight की ठीक है decomposition done by light ठीक है decomposition done by light ठीक है is called is called photo decomposition is called photo decomposition reaction ठीक है photo decomposition reaction photo decomposition reaction ठीक है या फिर हम इसे और क्या भी कह देता है photolytic decomposition photolytic decomposition भी हम इसे कहता है ठीक है इतनी बात समझ में आगे होगी इसका example देख लेता है हम इसके क्या example है photo decomposition का एक example देख लेता है ठीक है suppose गे example हमने लिया यहां पर हमारे पास क्या है, AgCl है, AgCl है, इसे क्या है, light में, light की presence में हमने रख दिया, ठीक है, तो यहां पर क्या reaction हो जाएगी, इसे मैं basically balance कर देता हूँ, ठीक है, 2 Ag plus Cl 2, ठीक है, तो यहां पर क्या है, single product है, मतलब single reactant है, अगें, sorry single reactant है, और यहां पर क्या है, 2 यहा, 2 से जाधा, 2 product है, ठीक है, तो यह भी क्या है, third type of decomposition reaction है, अपनी, electrolytic या exigent इसे third type को देखने से पहले हमें question ले लेता है third type को देखने से पहले हमें question ले लेता है ठीक है why agcl silver chloride is kept in black colored bottle black colored bottles ये question में इसले लिया है क्योंकि इससे क्या है आपको photo decomposition reaction समझने में क्या है बहुत जादा ही help होने वाली है ठीक है नहीं तो में क्या है सीधा तीसरी reaction के और बढ़ जाता जो कि थी हमारी electro decomposition reaction लेकिन उससे पहले क्या है हमें इस question के तरू ये भी just an example इस question को जमझना ज़्यादा जड़ी है कि AGCL या फिर AGCL को basically अगर हम बात कर रहे है AGCL के तो हम AGCL पर ही बात कर रहे है currently AGCL जो है silver chloride को black color की bottles में क्यों रखा जाता है अब आपना कई बार laboratories में देखा होगा कुछ जो chemicals होता है वो क्या transparent bottles में रखे जाता है या containers में रखे जाता है कुछ होते हैं जो white color के bottles में रखे जाता है ठीक है कुछ chemicals ऐसे होता है जो black या brown color bottles में रखे जाता है black या brown color bottles में रखे जाता है वो क्यों रखे जाता है ताकि महाँ पर जो direct light है या फिर sunlight है उसको break करने के लिए, ठीक है, उसको break करने के लिए, ठीक है, क्योंकि अगर महाँ पर हम उसे transparent container में रख देंगे, तो जैसे जो silver chloride जैसे chemicals है, वो क्या है, sunlight की presence में react हो जाएंगे, और जो purest form है, उनकी AGCL जो basically है, मतलब sunlight की presence में, अगर हम उ transparent containers में रख देंगे, तो क्या होगा, वो breakdown हो जाएंगे अपने आप ही, और हमारे पास जो AGCL purest form है, वो नहीं रह पाएगा, तो इसलिए उन्हें black color bottles में रखा जाता है, ताकि light का जो source है, वो breakdown किया जा सके, ठीक है, तो यहाँ पर हम इसका answer लिख लेंगे, black colored, या फिर black bottles, block black, black bottles, block, या फिर हम कह सकते है, absorb, ठीक है, sunlight, to enter, to enter, ठीक है, तो hence, hence, decomposition, decomposition of AGCL doesn't, AGCL doesn't occur, ठीक है, does not occur, ठीक है, अगर हमारा उद्देश ही यह है, कि AGCL को हमें breakdown कराना है, तो फिर वो हम क्या है, reaction को carry out करते है, light या sunlight के presence में, ठीक है, लेकिन अगर हमें उसे purest form में ही रखना है, बिना फालतों में कोई भी, या मतलब फालतों में कोई भी हमें reaction नहीं करवानी है, AGCL को purest form में ही रखना है ठीक है, अब बढ़ते हैं अपनी third reaction के और, यहां से हम third reaction को पढ़ेंगे, हमने क्या-क्या बढ़ लिया, एक तो हमने पढ़ ली thermal decomposition, जो क्या ही दिखा थी, heat के दुरू थी, एक हमने पढ़ ली photo या photolytic decomposition, जो क्या थी, light के presence में थी, अब third आती है, electro decomposition, electro decomposition, reaction, ठीक है, electro decomposition, reaction, एतनी बात समझ माँ गई, होगी, ठीक है, अब electro, photo से, मतलब, जो नाम चल रहे हैं, types of decomposition reaction में, जो नाम चल रहे हैं, उनसे हम समझ पा रहे हैं, thermal मतलब heat, ठीक है, photo या photolytic मतलब light, ठीक है, और electro मतलब electricity, electro मतलब electricity, यह बहुत famous reaction भी है, अपने आप में आई, इसको देख लेत है, ठीक है, decomposition, famous और important दोनों ही है, ठीक है, decomposition, decomposition, done by, passing, electric current, passing electric current, is called, is called, electro, electro, decomposition, decomposition, electro decomposition, reaction, ठीक है, electro decomposition, reaction, ठीक है, अब इसमें क्या है, कि अपन को वहाँ पर हम क्या है, thermal में heat दे रहे थे, photo में light दे रहे थे, और electro decomposition में क्या है, electricity दे रहे हैं, इसका एक बहुत ही, बहुत ही, हम पहले को basic example से समझ लेता है, पिर मैं आपको एक experiment बता हूँ, ठीक है, हमने यह और यह पर क्या लिया, 200, ठीक है, इसे क्या है, electricity से पास करा है, हुधने, здесь, इसमें क्या electricity पास करवाई, तो यहां पर क्या है, क्या बनेगा product, 200 2 plus 200, sorry SMITH 2 plus 2, ठीक है, यहाँ पर क्या बन रहा था हमारा, 26 अपर, product form, हो गया हमारा, single reactant से, product form, हो गया है, ठीक है, अब basically, इस reaction म हुआ क्या है मैं आपको एक्सपरिमेंट से बता देता हूं आप लोग गर में ट्राइ कर सकते हैं नहीं करना चाहें तो भी करिएगा ठीक है या फिर अगर करना चाहें तो कर सकते हैं जिससे कि क्या आपको चीजें और ज्यादा क्लियर हो जाएंगे ठीक हमें क्या करना है एक वाज के अफिर कह सकते हैं जो रिमोट के सेल्स होते हैं जो हम डिल लाइक में घरों में यूज करते हैं उन दो सेल्स को क्या है उस सॉल्यूशन में डाल देना है तो आप देख पाएंगे कि उसके पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों ही टर्मिनल बे क्या है बबल्स बबल ठीक है एलेक्ट्रलाइसस कर रहे हैं ठीक है तो यह था इसका एक एक एक्जाम्पल ठीक है और वहाँ पर बेसिकली वह जो बबल्स इवाल हो रहे हैं वह किसके हैं एच्टू एच्टू और ओटू गैस कही है ठीक है तो इतनी बात आपको समझ में आ गई होगी आईए अब हम देखते हैं कौन सी रियक्शन ठीक है अब हम कौन सी रियक्शन देखेंगे ठीक है थर्ड टाइप ओफ रियक्शन देखते हैं ठीक है थर्ड टाइप ओफ रियक्शन हम देखते हैं ठीक है वह कौन सी होगी वह कौन सी होगी ठीक है बेसिकली हम अभी तक कौन कौन स displacement reaction displacement reaction ठीक है displacement reaction ठीक है अब displacement reaction क्या कहती है basically displacement reaction क्या कहती है suppose यहाँ पर AB plus C ठीक है यहाँ पर एक product form हो रहा है ठीक है यह reactants है यह reactants है ठीक है यह reactants है तो अब यहाँ पर B क्या है B क्या है B ऐसा बंदा है B ऐसा बंदा है जो क्या है उसको कोई फरक नहीं पड़ता हो खुशी-कुशी का अगर सकता है A के साथ भी बैठने को तयार है A के साथ भी बैठने को तयार है और क्या है C के साथ भी बैठने को तयार है ठीक है अब यहाँ पर क्या होगा C अगर A से ज़्यादा powerful है C अगर A से ज़्यादा powerful है तो क्या करेगा B को अपने पास बढ़ेगा तो यह जो reaction बनेगी वो क्या होगी? यह reaction form हो जाएगी लेकिन case क्या होना चीए? C ए से जढ़ा powerful होना चीए अगर C A से ज़्यादा powerful नहीं है और B पहले से एक के साथ बेठा है तो यहाँ पर क्या बनेगा? No reaction बन जाएगी यहाँ पर क्या बनेगी? No reaction होगी ठीक है? इसे basically इस concept को क्या कहा जाता है? Displacement reaction कहा जाता है लिख लेते हैं हम लोग Reaction in which Reaction in which More Reactive More reactive element More reactive element Displaces Displaces Less reactive Metal from its salt Metal from Its salt From its salt Is called Displacement Displacement Reaction कितनी बात समझ में आगई होगी इस concept से तो बिल्कुल अच्छे सा समझ में आगई होगी और कि इसकी basic definition है कि Reaction in which more reactive element displaces Less reactive metal यहाँ पर क्या था? A less reactive था C से इसलिए क्या किया? C ने B को अपने साथ बिठा लिया और A को क्या है? अलग कर दिया तो इसलिए More reactive element displaces Less reactive metal from its salt From its salt is called displacement reaction Example देख लेते हैं Suppose हमने क्या है zinc ले लिया Zinc यहाँ पर ले लिया और Cu SO4 copper sulfate के साथ इससे react करवाया ठीक है? तो यहाँ पर क्या बनेगा? ZN SO4 plus Cu ठीक है? तो अब यहाँ पर क्या है zinc का केला था? ठीक है? और copper के साथ क्या था? सलफेट था ठीक है? लेकिन zinc क्या है जादा powerful है? zinc क्या है जादा powerful है? इस topic के साथ साथ ही मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ reactivity series ठीक है reactivity series नाम की एक series होती है इसमें क्या करीबन 70-80 elements होते हैं जो कि उनकी reactivity power के form में जमाए हुए रहते हैं ठीक है वो अभी हम जो काम में आने वाले हैं class 10th और 11th में भी 11th तक भी आपको जो elements काम में आने वाले हैं वो उनोंने elements को क्या है reactivity series में जमा लेंगे ठीक है तो basically यहाँ पर potassium sodium calcium magnesium aluminium zinc iron lead ठीक है copper hydrogen hydrogen और platinum ठीक है तो अब यह क्या है decreasing order sorry decreasing order of in activity क्या है decering order में greater less reactive जयसे जयसे नीचे आते जा रहे हैं वैसे less reactive होते जा रहे हैं यानि की potassium जो है potassium वो सबसे ज्यादा reactive element है और platinum क्या है सबसे लेname और प्लैटिनम क्या है सबसे faster than और in nitrogen एक बेस्ड ओन तेरा temperature years बेस्द वं तेर großes उपर नीचे होते रहता है इनकी पुजिशन बदलते तौब यहांपर क्या है zinc कासे उ 챍 जिक के एराआं कापर कहा है कापर कहा है लेस्रेक्टिवे जिंक से झा सुस्थे psychiat को खुत के SO4 plus Cu, ठीक है, तो अब यहाँ पर, ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई होगी, अब एक example ले देते हैं, Zinc plus KCl, ठीक है, Zinc plus KCl, तो यह क्या होगी, यह no reaction होगी, basically, कोई reaction carry out नहीं होगी, क्योंकि मैं आपको बताया था, अगर A more powerful है, A ज्यादा powerful है, तो वो B को जाने नहीं तो Zinc यहाँ पर क्या है, potassium से, Zinc यहाँ पर क्या है, Zinc जहाँ पर क्या है, Zinc का है, Zinc कि यह रहा, Zinc यहाँ पर क्या है, Potation से Less Reactive है, तो potassium छोडेगा नहीं, Chlorine को, और यह क्या है, no reaction होगी, ठीक है, चलि harousand sini, आगे बढ़ते हैं, इस के बाद आती है, fourth type of reaction का, हमने देख reaction हमने देख लिया combination के बाद हमने decomposition reaction देख लिया decomposition के बाद displacement reaction देख लिया now जो fourth type की reaction आती है वो होती है double displacement reaction double displacement reaction ठीक है तो यह क्या होगी double displacement reaction ठीक है अब double displacement reaction में क्या होता है हमने देखा था महाँ पर कि AB plus CD है हमारे पास दो reactants है ठीक है तो यहां पर क्या होगा यहां पर क्या होगा यह तो जाना चाहेगा डी के पास और सी आना चाहेगा बी के पास यहां किया सकते हैं बी सी एक साथ होना चाहेंगे और एक साथ होना चाहेंगे तो यहां जो product form होगा वो क्या होगा A plus AD plus CB ठीक है यह होगा यहाँ पर displacement क्या है दो बार हो रहा है दो बार displacement हो रहा है तो यहाँ पर क्या है इसको इसलिए double displacement reaction बोला जाता है further example के साथ देखते हैं आई यह लिख लिएता है a type of reaction a type of reaction in which in which exchange of iron takes place exchange of iron takes takes place or a type of reaction or a type of reaction in which two compounds two compounds react to form react to form two new compounds two new compounds यहाँ पर दो नए compounds को form करने के लिए दो बार displacement हो रहा है इसलिए से यहाँ पर double displacement reaction कहा जाता है example देख लेते हैं इसका ठीक है example हमने देख लेते हैं na2 so4 हमने ले लिया plus b a cl2 यह reaction आप लोग देख सकते हैं इसका जो product होगा वो क्या होगा यह होगा इसका product ठीक है ठीक है यह इसका product होगा अब हम देख सकते हैं na तो कहां चला गया na तो कहां चला गया cl के पास चला गया और b a कहां आ गया so4 के पास आ गया ठीक है तो यह a b plus c d equal to a d plus c b वाली situation यहां पर create हो गई है ठीक है तो यह क्या है double displacement reaction है यह क्या है double displacement reaction है और एक और चीज double displacement reaction का कोई लिना देना नहीं है reactivity series से ठीक है double displacement reaction का reactivity series से कोई लिना देना नहीं है कि less reactive यार more reactive power होगा तो ही change करेगा या नहीं करेगा ठीक है यहां पर कुछ और कारण होते है जिसकी वज़े से double displacement होता है like charges, shape, size in sub basis पर यहां पर displacement अकर होता है तो इसलिए यहां पर reactivity series से double displacement reaction में कोई लिना देना नहीं है ठीक है अब हमने यह दिखा fourth type of reaction देखी थी हमने double displacement reaction now there is fifth type of reaction ठीक है and this is the most important reaction और बहुत confusing भी है अपने आप में ठीक है लेकिन this is the most important reaction further classes में जैसे दिसे आप आगे बढ़ते जाएंगे इस reaction के बारे में आपको पूरे पूरे chapters मिलेंगे बहुत बहुत description में पढ़ाया जाएगा ठीक है तो fifth type of reaction is oxidation oxidation and reduction reaction ठीक है oxidation and reduction reaction ठीक है अब basically oxidation reduction reaction में होता क्या है basically देख लेता है ठीक है सबसे पहले हम देखेंगे oxidation क्या होता है सबसे पहले हम देखेंगे oxidation होता क्या है ठीक है O2 का O2 का oxygen का add होना oxygen का add होना या फिर hydrogen का remove होना ठीक है oxygen का add होना या फिर hydrogen का remove होना या फिर दोनों ही चीज़ें एक साथ होना ठीक है अगर यह situation हो रही है reaction में ठीक है तो उसे हम क्या वो लेंगे oxidation reaction ठीक है अगर reaction में product में अगर जो हम reactants है उनसे जो product form और उसमें O2 remove O2 add हो रहा है और hydrogen remove हो रहा है या दोनों एक साथ हो रहे हैं तो यह क्या होगा oxidation reaction होगा oxidation reaction होगा लिख लेते हैं definition लिख लग लगा जैंअ oxidation की और टाइप ओफ रियक्शण और टाइप ओफ रिय Cook इन विच इन विच अधिश्ण हख अधिश्ख एडिश्चन कि और आइडिशन ओफ ऑफ चिजन और atom या atoms ठीक है, takes place, takes place, ठीक है, is called, is called oxidation, ठीक है, is called oxidation, इतनी बात समझ में आगे होगी, मैंने आपको पहले ही बता दिया, oxygen का add होना है, या hydrogen का remove होना, या दोनों एक साथ होना है, इससे क्या कहा जाएगा, इससे क्या कहा जाएगा, कौन से type of reaction होगी, oxidation reaction होगी, ठीक है, oxidation reaction होगी, ठीक है, अब एक्जामपल देख लेते हैं हम यहां पर, ठीक है, एक्जामपल हम देख लेते हैं जैसे कि 2 CPU PLUS O2, क्या बना रहे हैं? क्या बना रहे हैं, थीक है, अब यह जो reaction है, इससे ध्यान से देखना, यह जो प्रोड़क्ट में क्या है ऊक्सीजन एड हो गया तो यह क्या होगा एक्षाverbsर होलें सब्सक्राइब तो यहां पर क्या है तो यहां लेकिन इदर कार्बन जब आया तो इसके साथ और न हो गया इसके साथ क्या oxygen add हो गया तो ये भी क्या होगा एक oxidation reaction होगा oxidation reaction होगा ठीक है अब हम basically देख लेते हैं oxidizing agent क्या होते हैं oxidizing agent क्या होते हैं ठीक है substances substances which provide which provide provides oxygen or remove or remove hydrogen from substances from substances ठीक है is called oxidizing agent कहा जाता है oxidizing agent यहाँ पर कहा जाता है oxidizing agents क्या होते हैं वो substance होते हैं जो कि क्या करते हैं या तो oxygen provide करते हैं या फिर hydrogen को remove करते हैं substances में से reaction में से तो वो क्या कहा जाता है उन substances को क्या जाता है oxidizing agents कहा जाता है oxidizing agents कहा जाता है तो यह बात की थी हमने oxidizing agents की ठीक है अब इसके बाद में हम देखते हैं अब इसके बाद में हमें क्या देखना है hydrogen का add होना या फिर oxygen का remove होना, just ultra है just ultra oxidation का, या फिर दोनो एक साथ होना, या फिर दोनो एक साथ होना, उसे हम क्या कहेंगे, reduction कहेंगे hydrogen का add होना, या फिर oxygen का remove होना, या दोनो एक साथ होना, उसे हम क्या कहेंगे, reduction कहेंगे आईए लिख लेता है, ठीक है hydrogen or removal of oxygen takes place is called reduction is called reduction example से देख लेते हैं यहाँ पर हमने ले लिया lead oxide हमने ले लिया प्लस इसमें कहा है carbon से इसे react करवाया तो यहाँ पर क्या बन गया carbon monoxide हमार पास बन गया lead क्या है अलग हो गया फिलेड क्या है अलग हो गया तो यहां पर हमने देख सकते हैं lead यहाँ पर क्या था oxygen के साथ था लेकिन यहाँ पर lead क्या अकेला है तो यहाँ पर क्या हुआ है, प्रिमूबल ऑफ औक्सिजन हुआ है, तो इसे क्या बोलेग़े रिडॉक्शन रैक्शन, इसे क्या बोलेग़े, रिडॉक्शन रैक्शन, ठीक है एक और EXAMPLE हम देख लेता है, suppose, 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 एक example हम और देख लेता है, ठीक है, एक second example देख लेता है, ठीक है, यहाँ पर हमारे पास है, यह reaction, ठीक है, यह reaction है, reaction को ध्यान से दिखिएगा, ठीक है, इसमें क्या है हमें, अलग कि निकल भी डालना पड़ता है as a catalyst, पर उस पर ध्यान मत दीजिए, अभी उस पर ध्य reaction को देखो, ठीक है, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर क्या हुआ है, hydrogen क्या है, add हो गया, इदर कितने थे hydrogen, इदर hydrogen कितने थे, c2s2 में hydrogen कितने थे, 2 थे, इदर कितने हो गये, 4 हो गये, ठीक है, तो यह क्या है, यह भी reduction है, यह भी क्या है, ठीक है, इतनी बा आता है हमारे पास sixth type of reaction इसके बाद हमारे पास sixth type of reaction आता है ठीक है वो होता है redox redox reactions ठीक है वो होता है redox reactions वो क्या होता है redox reactions इसे हम देख लेते हैं redox reactions को देखने से पहले एक चीज़ और हम देख लेते हैं हमने पढ़ा था, oxidizing agent क्या होता है? औकसीडिक्सेट के साथ साथ, reduction में अब होता है? reducing agent होता है, reducing agent होता है reducing agent क्या होता है? वो chemical substance होता है chemical substances लिकलो chemical substances which provide hydrogen or remove oxygen from compound OR remove oxygen from compounds ठीक है, from compounds are called reducing agents, ठीक है, इतनी बात समझ मागई होगी, चलिए आ जाते हैं अपनी redox reaction पर, ठीक है, redox reaction होती क्या है, redox means red plus ox, red plus ox, अब ये क्या है, एक mixture होता है किसका, यहाँ पर reduction और oxidation क्या है, दोनों एक साथ हो रहे होते हैं, दोनों इसलिए क्या बोला गया है, एसे, redox reaction बोला गया है, ठीक है, अब इसमें लिखते हैं, whenever whenever oxidation or reduction whenever oxidation or reduction takes place, मैंने क्या बताया था, takes place at the same time, at the same time, ठीक है, in a chemical reaction, in a chemical reaction, ठीक है, in a chemical reaction, तो वहाँ पर क्या हो रहा था, ठीक है, वहाँ पर क्या हो रहा था, उसे क्या कहा जाएगा, is known as, is known as, redox, is known as redox reaction, ठीक है, is known as redox reaction, red stands for, red stands for reduction and and ox stands for oxidation oxidation ठीक है, means means ठीक है, that means that means red plus ox is equals to redox, ठीक है, इतनी बात समझ में आगई होगी, इतनी बात समझ में आगई होगी, ठीक है, अब इसका example देख लेते हैं, basically example से समझने की कोशिश करते हैं हम इसे, ठीक है, एक्जामपल ले लेते हैं, हम ने ये reaction ले लिया, आप reaction को गवर से देखेगा, reaction को ध्यान से देखना, ठीक है, हमने क्या है, lead oxide ले लिया है, lead oxide को हमने, carbon के साथ react कर आया, तो ये हमें compound मिल गया है, ये हमे बोलेंगे reduction बोलेंगे लेकिन वहीं पर क्या है carbon में oxygen add हो गया है carbon में क्या हो गया oxygen add हो गया है तो हम इसे क्या बोलेंगे oxidation oxidation तो अब आप देख सकते हैं एक ही reaction में इस single reaction में एक ही reaction में दोनों चीजें एक साथ हो रही है तो हमने वही definition लिखी थी कि whenever oxidation and reduction takes place at the same time in chemical reaction थो उसे हम क्या बोलेंगे उसे हम क्या बोलेंगे redox reaction बोलेंगे उसे हम क्या बोलेंगे redox action बोलेंगे доб इंडेकर the substance that are oxidized oxidized and reduced and reduced in the reactions in the reaction यहां पर वो substance पूछे हैं जो oxidized हो रहे हैं ठीक है और reduce हो रहे हैं यहां पर agents नहीं पूछा है oxidizing agent या reduction reducing agent नहीं पूछा है वो substance पूछें जो खुद oxidize हो रहे हैं या फिर reduce हो रहे हैं ठीक है तो पहला है पहला है हमारे पास पहली reaction हमारे पास क्या है पहली reaction मैंने आपके साथ आपके पास लिख दी है ठीक है यहीं पर वीडियो को pause करके एक बार इससे solve करने की कोशिश करो इससे देखने की कोशिश करो अगर समझ में आता है तो इसका answer comment box में type करो ठीक है नहीं तो मैं तो आपको solution बताई रहा हूँ ठीक है तो यहां पर क्या हो रहा है इस reaction में क्या हो रहा है यहां पर हमारे पास sodium था इसमें क्या हो रहा है तो यह क्या है oxygen remove हो रहा है यहां से oxygen क्या है remove हो रहा है that means यहां पर reduction हो रहा है ठीक है और यहां पर क्या है oxygen add हो रहा है that means यहां पर oxidation हो रहा है तो दोनों चीजें एक साथ हो रही है तो हम इसे क्या कहेंगे redox reaction कहेंगे दोनों of oxidation effects of oxidation on everyday on everyday life oxidation का effects क्या-kya होते है अपनी daily life पे या फिर अपनी रोज मर्रा की जिंदगी में oxidation की क्या-kya effects होते हैं इसमें पहला आता है इसमें पहला आता है बहुती common term corrosion ठीक है? corrosion ठीक है? अब मैं basically अगर आप से पुछूँँगा corrosion होता क्या है basically corrosion होता क्या है? तो corrosion क्या होता है? आप लोग सीधा मुझे से बोलेंगे sir rusting of iron ठीक है? बट ये answer क्या है? गलत है. rusting of iron corrosion का सिर्फ एक just एक example है, सिर्फ एक मातर example है, एक मातर तो नहीं गलत बोल रहा हूँ ठीक है? एक मातर नहीं बहुत सारे when a metal is attacked, when a metal is attacked by a substance, by a substance around, by a substance around it, such as वो क्या क्या हो सकते है? such as moisture, such as moisture, acid, etc. ठीक है, moisture भी हो सकता है, acid भी हो सकता है, etc. कुछ और substance भी हो सकता है, तो क्या होगा? it is said it is said to corrode जब भी attack करेंगे तो ऐसे substance किसी भी metal को attack करेंगे तो वो क्या है? it is said to corrode corrode होना चालो हो जाएगा, या corrode हो जाएगा and this and this this process is called this process is called this process को हम क्या बोलेंगे? corrosion बोलेंगे ठीक है, इस process को हम क्या बोलेंगे? corrosion बोलेंगे इसके कुछ examples हैं देख लेते हैं जैसे black coating of silver या on silver silver पर क्या है black coating आ जाती है? ठीक है, वो क्या है corrosion का example है? green coating आ जाती है, green coating आ जाती है किस पर? copper पर green coating on copper ठीक है? या फिर या फिर ब्राउनिश या फिर ब्राउनिश रेड कोटिंग ब्राउनिश रेड कोटिंग on iron, rustic of iron का भी example में आ आपको दे दिया ठीक है? अब बेसिकली हम अगर rustic of iron को इतना जाधा priority पे लेके जल रहे हैं बार-बार rustic of iron बोल रहे हैं तो rustic of iron का ही एक example देख लेते हैं कि उसमें क्या reaction involved होती है कैसे होता है वो process rustic of iron basically हम यहां पर देख लेते हैं ठीक है कि corrosion कैसे होता है यहां पर हमने क्या है यह reaction लिख दी ठीक है xh2o ठीक है ufe2o3.xh2o ठीक है अब यहां पर क्या है basically एक चीज में कर देता हूँ यहां पर ठीक है एक चीज में यहां पर कर देता हूँ अभी आप यह जो मैंने numbers लिखे है balance किया equation को side में रखके चलिएगा ठीक है iron को क्या है fe को क्या है हमने o2 के साथ और water के साथ यहां पर iron को हमने कहा है o2 यहां पर single iron है उस पर क्या है o2 ने और moisture ने attack किया ठीक है तो यहां पर क्या substance form हो गया इससे कहते हैं rust ठीक है यहां पर यह जो form होगा substance इससे हम कहते हैं rust x इसलिए लिखा हुआ है कितने भी molecules जुड़ सकते हैं according to situation water के moisture के कितने भी molecules कितने भी molecules हिंदी में लिख दता हूँ इतने भी molecules यहां पर जुड़ सकते हैं ठीक है इसलिए x2 लिखा है वहां पर ठीक है तो यहां पर यह रस्ट फॉम होगया है तो इससे कहते हैं rusting of iron ठीक है इतनी भाद समझ मागई होगी अब methods देख लेते हैं basically methods किस चीज के methods देखेंगे methods to prevent methods to prevent अगर हमने rusting के example लिया तो methods to prevent rusting ठीक है methods देख लेते हैं ओप्रश्टेंग सबसे पहला क्या है oiling सबसे पहला क्या होगा oiling and greasing oiling and greasing ठीक है तो अगर हम किसी भी metal को प्रोइलिंग या ग्रीसिंग कर देंगे तो क्या होगा oxygen का supply है वो cut off हो जाएगा metal से oxygen का क्या है supply cut off हो जाएगा metal से और moisture भी ठीक है तो basically हमें क्या oxygen का supply cut off करना है जिससे कि हम resting को prevent कर सकें तो एक method तो यह हो गया होती है basically zinc होटी है zinc की coding होती है किका है zinc क्या है less reactive होता है किसके साथ oxygen के साथ यह react होने नहीं देता oxygen को attack करने नहीं देता ठीक है तो अगर हम galvanization करेंगे या फिर coating करेंगे basically तो क्या है metal अवना सुरक्षित रहेगा किससे prevent कर सकेंगे हम उसे रस्टेंग से ठीकए फूर्थ सुम देख लेते हैं electroplating एलेक्ट्रो प्लेटिंग ठीक है ये क्या होता है basically इलेक्ट्रोप्रेटिंग क्या होती है ठीक है अधर मेटल्स की कोटिंग होती है अधर मेटल्स की कोटिंग होती है कोटिंग ओफ अधर मेटल्स ठीक है like like gold gold silver ठीक है because ये क्या है because ये क्या है because inert metals है यानिकि less reactive है बिल्कुल less reactive है ठीक है इतनी बात समझ में आगी होगी यह Ones क्या देख लिया मेटट्स देख लिया किसको prevent करने के को डिवेंट करने के अब हमें क्या देखना है अब हमें क्या देखना है question ले लेते हैं basically हमने क्या एक question ले लिया why we apply why we apply paint on iron objects ठीक है अभी हमने में देखा था methods में कि उसे prevent करने के लिए थाकि oxygen की supply cut off हो जाए ठीक है oxygen metal तक नहीं पहुंच पाए paint के एक layer से तो इसलिए हम क्या है paint apply करते है objects पे थाकि रस्टिंग को prevent किया जा सके तो बहुत ही सीधा simple इसका answer है बहुत ही सीधा simple इसका answer है to cut off to cut off the supply of oxygen so as to prevent corrosion ठीक है इतनी बात समझ में आ गई होगी इतनी बात समझ में आ गई होगी ठीक है यह था हमारा question इसके बाद हम देख लेते हैं second चीज हमने पहला तो क्या देखा पहला तो हमने क्या देखा था corrosion ठीक है जो कि क्या था example था oxidation का oxidation का effect था example नी effect of oxidation था in our everyday life दूसरा effect क्या है rancidity दूसरा effect क्या है rancidity है ठीक है rancidity क्या है हमारा दूसरा effect है ठीक है oxygen के साथ oxygen क्या है ओने भी attack करता है attack करता है और उनने क्या है खाने-लाय एक form में नहीं रहने देता है यानि क्या हम कह करते ना sealed जाता है जैसे कोई chips है ठीक है और वसiron जाज़ा देज़ा खुला चोड़ते हैं तो क्या सील जाता हो ठीक है उसकी स्मेल भी खरापसी हो जाती है टेस्ट भी खरापसी हो जाता है तो वो क्या है किसके थूरू होता है तो आई यह देख लेते हैं रेंसिटिटी में होता क्या है when food when food containing when food containing fat and fats and oils are oxidized are oxidized, oxidized कैसे हो रहे हैं क्योंकि oxygen नोशन में क्या है, attack किया है are oxidized, they become they become rancid they become rancid, ठीक है and their smell and क्या हो रहा है, यह stylus को, their smell and taste and their smell and taste changes changes this is called basically क्या कहा जाता है, this is called rancidity this is called rancidity, ठीक है इतनी बात समझ में आ गई होगी, rancidity किसको कहता है, कैसे होती है, और किसके दूब होती है अब हमने कहा है, rusting of iron देखा था, और origin देखा था, तो हमने कहा है, उसके methods भी देखे था, कैसे prevent कहा जा सकता है तो rancidity के भी क्या है, हम methods देखेंगे, how to prevent, methods to prevent, methods to prevent, methods to prevent, to prevent rancidity, ठीक है, methods to prevent rancidity, ठीक है, पहला है इसमें, पहला है, क्या है, पहला, adding, कुछ chemicals हम एड कर देते हैं, adding, bha and bht, ठीक है, bha and bht, यह क्या होते हैं, basically, antioxidants होते हैं, they are antioxidants, they are antioxidants, ठीक है, which prevent oxidation of food, which prevent oxidation of food, ठीक है, तो bha और bht क्या होते हैं, basically, कुछ ऐसे chemicals होते हैं, जो कि antioxidants होते हैं, antioxidants मतलब oxygen को उस पे attack करने नहीं देते हैं, ठीक है, उने हम उन chemicals को हम क्या है, add कर देते हैं, food में, ठीक है, तो, यह किसी भी material substance में, ताकि क्या है, यह antioxidants, oxidation होने से, रोख सकें, prevent कर सकें, ठीक है, ठीक है, bha और bht के full form, basically, definitely, आप लोगों के अभी काम में नहीं आने वाली है, आपको सिर्फ इतना सा term remember रखना है, bha और bht, ठीक है, फिर भी मैं बता देता हूं, bha के full form होते है, butylated hydroxy anisole और butylated hydroxy toline, ठीक है, second, second हम देखते है, flushing, flushing packets of food, flushing packets of food, with, and to nitrogen gas, ठीक है, flushing packets of food with nitrogen gas, अब आपने देखा हूँगा, जो packed foods आते हैं, जैसे कि chips ले लो, या फिर कुछ भी ले लो, ठीक है, वो क्या है, packet, उनके क्या है, air tight मदब, air से भरे हुआ आते हैं, ठीक है, उसमें air basically consequence present होती है, nitrogen gas present होती है, ठीक है, उसमें क्या होता है, जब हम chips को pack कर रहे होता है, तो क्या है, nitrogen gas बहुत ही pressure से fill की जाती है, जिससे क्या oxygen सारी packet में से बहार आ जाए, और उसे जल्दी से क्या है, seal कर दिया जाता है, pack कर दिया जाता है, ठीक है, यतनी बाद समझ में आ गई होगी, third हम देखते हैं, keeping food, keeping food in air tight container, air tight containers, ठीक है, अब तीसरा क्या है, कैसे prevent कर सकते हैं, जो food है, उसे हम क्या है, air tight containers आते हैं आजकल, ज जैसा तो proper air tight container अभी तक को आया नहीं है, या फिर markets में available नहीं है, कि जिसमें proper air tight हो, मतलब 0.1% भी air का exchange नहीं हो रहा हो, लेकिन air tight containers इतने capable होते हैं, कि वो कुछ time तक, कुछ time तक, food को, क्या कहते हैं, rancid होने से बचा सकते हैं, ठीक है, food को rancid होने से बचा सकते हैं, ठीक food in cool places like refrigerator, like refrigerator, ठीक है, cool places में क्या होता है, oxygen, oxygen क्या होता है, is not able to react, not able to react, at, react at cool places, ठीक है, cool places पर क्या होता है, oxygen इतना ज़्यादा react नहीं कर पाता है, तो क्या है, food की capacity है, वो क्या है, हम 2-3 दिन तक, food को store कर सकते हैं, ठीक है, इसलिए हम जो अपना food होता है, लेक्टोबर उसे क्या है, refrigerator में रख देते हैं, ताकि oxygen क्या है, वहाँ पर react नहीं कर पाता है, इतना ज़्यादा capable नहीं होता है, कि cool places में इतनी जल्दी या इतना फटाफट से reaction कर दे, ठीक है, इसलिए वहाँ पर क्या है, हमारे पास option होता है, कि हम 2-3 दिन तक क्या है, मैनेज कर सकते हैं, ठीक है, फिफ्ट आता है हमारा method, फिफ्ट method होता है हमारा keeping the food in, keeping the food in dark, dark places, ठीक है, keeping the food in dark places, same like refrigeration या फिर cool places का example ले ले, तो क्या है, dark places में भी oxygen क्या है, उतना ज्यादा react नहीं कर पाता है, उतना fast react कर नहीं नहीं कर पाता है, ठीक है, sixth and last point हम देख लेते है, vacuum, vacuum packing, ठीक है, vacuum packing, ठीक है, vacuum packing क्या होती है, आपने देखा होगा खजूर होते हैं, dates होते हैं, ठीक है, वो हो गया है, cheese हो गया, paneer हो गया है, ऐसे जो substance होते हैं, उनके packets देखे हैं, आपने बिल्कुल vacuum, ये मतलब उनमें जरा से भी air present नहीं हो कि क्या है, food को rancid करें या फिर spoil करें है, ठीक है, तो ये कुछ हमारे 6 methods से, किनग को prevent करने के, rancidity को prevent करने के, ठीक है, तो इसमें हमने देखा, types of reactions, इस lecture मन में क्या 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 types of reactions देख ली, ठीक है types of reactions के साथ साथ हमने क्या देख लिया effects of oxidation देख लिया in our everyday life, ठीक होप करता हूँ आपको यहां तक पूरा समझ में आ गया होगा अगर फिर भी समझ में नहीं आया है ठीक है, तो हर बार की तरह मैं आपसे फिर request कर रहा हूँ ठीक है, अगर समझ में नहीं आया है तो अपनी query को क्या है, अपने तक ही नहीं रखना है अपनी query को क्या है, अपने तक ही नहीं रखना है because it will spoil, it will spoil क्या, it will spoil your marks in, क्या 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 था है, your exam ठीक है अगर कोई भी कोईरी है यहां तक ठीक है तो मैं फिर बोल रहा हूं आपसे हर वीडियो में अपने हर वीडियो में बोलता हूं अगर कोई भी कोईरी इस लेक्चर में रह गई है तो इसी लेक्चर के कमेंट बोक्स में आप टाइप कर दीजिए मैं खुद आपको वहा अपनी studies को properly continue करता है और जो भी हमारा material है हम जो आपको दे रहे हैं जो भी हम आपको study material दे रहे हैं जो भी lectures दे रहा हूँ आपका है easily grab कर पाएं ठीक है? Thank you guys, thank you so much आपको यहां तक समझ में आया होगा meet you soon in your next lecture of this chapter Thank you